आज के सद्र आली विकार मुहसिन अर्दू अदब, खादिम अर्दू अदब, रहनुमाए अर्दू अदब, जनाब यही अब्दुल जब्बार साहब की खिद्मते आलिया में बड़े अदब वहतराम के साथ हमारे सरपरस्त आली विकार जनाब फारूक सेट रेशम वाला साहब से गुजारिस करूं के उतश्रीव लाए और यही अब्दुल जब्बार साहब की खिद्मते आलिया में गुलों का नजराना पेश करें और आप फिर सारी तालिया बजा करके उनका इस्तिक्बाल करें फारूक सेट साहब इस्तिक्बाल करेंगे यही अब्दुल जब्बार साहब का दोस्तों मैंने आपसे वादा किया था और आपने भी वादा किया था तो आपको मेरा साथ देना है आप मेरा साथ देत आलिया बजा करके इस्तिक्बाल करें यही अब्दुल जब्बार साहब की खिद्मत आलिया में गुलो का नज़ाना पेश हुआ आईए इस वक्त हर्दिल अजीज रहनुमा हर्दिल अजीज कार्परेटर लाइक हाजी सहाब की खिदमते आलिया में गुलो का नजराना पेश करेंगे मोतरम सुहलाजास सहाब से गुजारिश करूं कि ओ तश्रीप लाए और लाइक हाजी सहाब की खिदमते आलिया में गुल गुलों का नजाना पेश करें जल्द जल्द इस अमल को यहाँ पर पेश कर दें इस अमल को कर लें। आज के सदर आली विकार गुलों का नजाना पेश करके उनका इस्तिक्बाल करेंगे आप तालिया बजा दिया करें बार बार ऐसा ना सोचे के मुझे बोलना पड़े निसार सेट राशन वाला सहब तश्रीप लाएंगे और उनका इस्तिक्बाल करेंगे आज के कन्वीनर आली विकार जनाब साबिर हिंदुस्तानी सहाब, साबिर पाकिस्तानी नहीं अच्छा हुआ, यह साबिर हिंदुस्तानी है, तो साबिर हिंदुस्तानी इस्तेक्बाल कर रहे हैं, आप तालिया बजा करके इस्तेक्बाल करें, निशार सेट चेर्मेन सहाब का रासन नेस्वेसन के सद्र आली विकार निसार सेट राशनवाला साहब का इस्तेक्माल किया गया उसी के साथ साथ हमारे इलाके के वाइड नंबर चार के हर्दिल अजीज रहनुमा और कायद जनाब शफीक सेट जमीनवाला साहब तश्रीव फर्मा है मैं यहिए अब्दुल जब्बार साहब से गुजारिश करूँ और सफीक बॉकसर और पूरा गुरूप मुस्तकीम का जोरदार तालिया बजा करके इस्तेक्बाल करें शफीक सेट जमीन वाला साहब की खिद्मते आलियावे यही अब्दुल जब्बार साहब अपनी मुहपतों का नजाना पेश करेंगे आप तालिया बजा करके इस्तिक्बाल कर रहे हैं आईए इस मकाम पर बड़े अदब औहितराम के साथ गुजारिस करूं सेट जावी जेटी साहब तश्रीप लाएं सेट जावी जेटी साहब उनका इस्तिक्बाल करेंगे जनाब मलिक मंजर मालिगावी जिनकी बड़ी सारी मेहनतें और जद्दो जहद रही हैं आप तालिया बजा दे मलिक मंजर साहब इस्तिक्बाल कर रहे हैं सेट जावी जेटी साहब का सेयद जावीद जेटी साहब का इस्तेकबाल हुआ उसी के साथ साथ मैं इस वक्तों गुजारिस कर रहा हूँ नवीत प्रेम साहब तश्रीप लाएंगे और हर्दिल अजीज कार्पुरेटर मोहतरा माली विकार आमीन चेर्मेन साहब जो है उनका इस्तेकबाल करेंगे आमीन चेर्मेन साहब इस्तेकबाल करेंगे आप तालिया बजा करके इस्तेकबाल कर ले हो सकता है मुस्तक्बिल में नवीत प्रेम साहब कार्पुरेटर बन जाए ऐसा मुम्किन है हो सकता है किसी भी हवाले से हमारे दर्मियान उर्दू की खिद्मत करने के लिए हमा वक्त फरीजा अंजाम देने वाली सक्सियत जनाब शेक उमर साहब तश्रीप फर्मा है मैं उनसे गुजारिश करूं कि यहां तश्रीप लाए और सुहल आजास स भी साहाब से गुजार uso करूं के शेक उमर सहब का हाजी अच्शी अप्दू्क्योंसाहब का दोनों सहाबान काईके बात दीगरे इस्तिग्षिये का मौका इलायत करें आप पर्जोर्ड तालियों में इस्तिग्षिये का मौका उक्र फॉर्दू और शेक उमर साहब का और उसी के साथ साथ हमारे दर्मियान हर्दिल अजीज कार्पूरेटर रहनुमा इस्तिक्बाल करना चाहते हैं बेनुला कौमी शोरतों के मालिक जनाब रईस कास्मी साहब के दस्ते मुबारक से लईक हाजी आटो साहब का इस्तिक्बाल होना चाहता है रईस कास्मी साहब के दस्ते मुबारक से तालिया बजागर के इस्तिक्बाल करें हाजी अब्दुर्रजाक साहब का भी इस्तिक्बाल होना चाहता है उसी के साथ साथ इस वक्त अदारा अनमोल जो अर्दू अदब के हवाले से हमा वक्त सरगर्म रहने वाला अदारा है अदारा अनमोल की जानिब से भी इस्तिक्बाल होना चाहता है इस वक्त तो मैं गुजारिस कर रहा हूँ साबिर हिंदुस्तानी तश्रीप लाए हाजी अब्दुलकरीम राशनवाला साहब का इस्तिक्बाल करेंगे आपकी पुर्जोर तालियों में क्योंकि हमारी सरप्रस्ती फर्मारे है हमारी रहनुमाई फर्मारे मोहतरमाली विकार दोस्तो थोड़ा सा संजीदा हो जाए अभी मैं समझता हूँ जब से फूलहार की रस्मों का मैंने आगास किया है अभी दो से तीन मिनट गुजरा है तो मैं इस वक्त यही अब्दुल जब्बार जो खादी में उर्दु अदब हैं मोहसिन उर्दु अदब हैं उनकी अर्दु दोस्ती अर्दु नवाजी को मद्द नजर रखते हुए उनकी अर्दु नवाजी से मुतासिर हो करके आदारे अनमोल megapटेके के जनाब हाजी फैयाज अनमोल साहब नसीम कुथसी साहब ने फैसला किया कि उनके अदारे की जानिव से मुधरम नदीम जियार साहब तश्रीप लाएंगे और यही अब्दुल जबार साहब का भरपूर तालियों में आप इस्तिक्बाल करेंगे यह बड़ी महबतों की बात है चाहतों का मामला है आप इस्तिक्बाल कर लें दोस्तों आप तालिया बजा दें ऐसे आप कंजूसी ना करा करें बड़ी महबतें आप से मिली जिन लोगों का भी फूलहार बाकी है मैं इस वक्त तो गुजारिश कर रहा हूँ मुधरम बड़ी महबतों के साथ मुझीब भाई जो मुंबई की सरजमीन से यहां तश्रीव लाए है जब जब मालेगाओ वालों ने इन्हें आवास दी है इन्होंने कभी इंकार नहीं किया है बलके इन्होंने इस बात का इजहार किया है कि आप अगर मैं यहां हूँ नहीं हूँ अगर उत्तर पर्देश में हूँ मैं दीगर इलाके में हूँ राजेस्थान में हूँ मगर मालेगाओ शेहर वालों की इतनी महबते हैं कि मैं यहां आऊंगा भी और आपका मुकमल काम कर जाऊंगा तो इस वक्त गुजारिस कर रहा हूँ के मुजीब भाई यहां तश्रीप लाए और सद्र आली विकार जनाब जयईया अब्दुल जबार साहब से गुजारिस करो के आप मुखबतों की नजर हो जाए जनाब मुजीब भाई को खिदमतों से नवाज दे मुखबतों से नवाज दे आप उनका इस्तिक्बाल कर लें आप आजाए आजाए और दोस्तों अब वो इतना काम करते हैं हमारे लिए तो हमारा फर्ज बन जाता है मुशायरा मेडिया जो हम यूटूब पर देखते हैं वो इनी की मुखबतों और मेहनतों का नतिज़ा है इसे नवाजाए दोस्तों बहुत शुक्री आदा करता हूँ और उसी के साथ साथ कार्पुरेटर आमीन अंसारी को कार्पुरेटर कल के रोज बन जाने पर रहला कि मैं उनको पहले से मानता हूँ इस वक्त तो मैं चाहता हूँ सौहलाजास साहब यहे अद्र जब्बार साहब शौहला का नज़राना पेश करके महब्बतों का इज़ार करेंगे आमीन चेहरमेन साहब को आमीन चेहरमेन साहब को आप इस्तेकबाल कर रहे हैं आइए इस वक्त तो बड़े अदब like now बड़े अदब वहतराम के साथ निसार सेट राशनवाला साहब की भी खिद्मत आलिया में ये नजराना शाल मुहबत का पेश करने के लिए मैं यही अग्दिल जबबार साहब से गुजारिस करूं कि यहां तश्रीप लाए और शाल का नजराना पेश कर दे निसार सेट राश मुहतरम आजाएं यहां पर तश्रीप लाएं और आप उनका इस्तेक्बाल कर लें दोस्तों तालियों के साथ इस्तेक्बाल करें अभी